हालो पिला माने दिस इजी यार में टर जोलो जोडिया प्रिपेस वीडियो रहां में डिस्कॉस करते ले तम्मरोग पेपर टेनर यूनित नम्बू वन जूठी यामी बायो केमिस्ट्री पोड़ुते ले मेटाबोलिक प्रोसेस मनंगर अन्यार कम्पलेट प्लेट प्रिपिशन दॉक्स रहें मिली जीवो जाहाँ प्रतमे क्लिक करें की इसली से सब को डाउनलोड करें परिवो आज रहें वीडियो रहें में डिस्कॉस करें वा ओल अबाउट तरी यूज आफ रिद्यूसिंग एक्वेलेंस और को फैक्टर्स सो फास्ट अफल आफल आमा इना रिडॉक्स रिएक्शन ओफ मेटबलिक प्राउस पात्वेश नाउ डूरीमेंबर आमे इत्रा मेटबलिक पात्वेश रथा को जी विच विच इस अल अबटाउसिस मेबी द ग्रेव साइकल और इस अल्सो ना थाईस। टीसियस साइकल और मेब द इलेक्टरों को फैक्टर्स नाँ, सो को फैक्टर्स जिदी कहँगा कुछिबा, इमाने हुच्छों थी नॉन प्रोटीन केमिकाल का माउन, जेकी कौन करन्ती, ना गोड़े एंजाइम से तो लागी जान्ती, जाकी गोड़े मायोकेमिकल रियक्शन को काटलाइजिंग करे बारे, हेल्प करे, काटलाइजिस मतलब बुच्छों, जेकी आसी की एंजाइम से तो लागी की रियक्शन को स्पिडप कर दवो, ठीक हो छे, बट तारो ओन कोनो सी चेंजे सासी वाने, दाटीस काटलिस्ट, ओके, बाइपस देने भी रिडूसिंग एक्कुवालेंट्स को बुचिवा, और अलोंग विच सम एक्साम्पल्स, इचो रिडूसिंग एक्कुवालेंट्स रहिला, तरक शिरा एक्साम्पल होची, NADH, NADPH, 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 and all about FADH2, and so on, okay, so just बुचिवा, NADH यो रहिला, which is the full-pron, देखो, त NADH यो रहिला, NICOTINAMIDE, Adenine, DYNOTY, and जो रहिला थारा फस्फोरालेटेड फ़र्म, ठीको छी, से फस्फोरालेटेड फ़र्म पुरान आ कोण, ना NADPH, जे कोटी गोटी ये कोण, ना Reducing Inconvalence, अमे जो रहिला, जो रहिला, जो रहिला, यो रहिला, यो रहिला, यो रहिला, ये अनागोलिक रहिला, जो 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 रहिला, अग्यावर राइड़ ऑपा नामरो ग्लोकोज मुलेड वे गविटते इंट पायर गविट मुल ना के फिर्यूस तो चीक कन ना आव गोती हैन्我 रिडूसिंग में प्लेंट वा तर न यह ब थो चुटिक लिटीपल रिडूसिंग कॉभलेंट टाना तर नानुटिधि दिर्यार अ मुल्टिपल रिडूसिंग और प्रजेंट इन्सेड ओडोलिप्टो अड़ ऐड़ार बद क् ओके सो देन बुझिबा रोलीने एनर्जी प्रोडक्शन जो आमरा रिडूसेंग बलन्ट रहे तांकर रोल को नो एनर्जी प्रोडक्शन करिवारे तो जो दिया में कही बाकुझिबा इजो मलेकुल मने रहे ले जिकी बहुती क्रूशियल आमरा ट्रांसफर करिया पाईंका यहातोरा कोन ही परे ना भीनननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननन reducing equivalence पुछी पढ़ लो एप आमें co-factors माना को पुछी बाँ जिद्या में types of co-factors कहेबा कुछी बाँ co-factors कोई लिए ना दीजा non-frotin compound ना okay so इजो और अला hollow enzyme याको apple enzyme plus co-factor मिर्सी बादर मिली पारे जिद्या में co-factor कोहेबा कुछी बाँ co-factor further classified into metallo-ions कि तामरो co-engines and frost 30 group you co engym दिखुचो इटागोड़ और अर्गनिक compound and frost 30 tightly bounded compound कोड़ कोड़ को तो चालर टीके बोड़ डीटेले बुची बुची बाँ बाँ तामरो co-engym भी थेसर थे एक्सांपल्स of co-engym you have to remember about this okay so now let's move on to the prosthetic group जिद्य प्रोस्थेटिक गुची बाँ अमे कोहीले की co-engym's are the organic compound but the prosthetic groups are non-protein molecules ठीको चीची के totally bound थां थी enzymes बाँना को साथा ओपन permanently बिले बिले इच प्रोस्थेटिक ग्रूप रोप पर्मनेंटली enzyme सेता बाँड ही की थां थी जिद्य हमें एक्सांपल कोथा कोई बुची बाँ जो हेम रहीला हीम येकोट एंजाइम जेकि साइटोक्रोमस माना करे और बाँटिन रे कार्बुक्सिलेस माना करे इतरी देखेगों मिले ठीकोची ओके तो मिटल आयन्स को बुची बाँ inorganic ions that facilitate enzyme activity enzyme activity को जो inorganic ions facilitate करे तका मिटलो आयन्स को हमती and what are the examples of metal ions this is mg2 plus, zn2 plus, fe2 plus and fe3 plus ओके इस सब अबरो मेटल वायनस रोख सांपल एपे बुची बाँ, कोफेक्टर मनं कर तो मेट्टाबोलिजम रेकौनरोल तो जेटी कह बाँ कुछी बा, काटबल लग जो पाथ हुए रहेला जाएके अमारा ग्लाइक्वला से सहलागीमा साइटर के सड़ साइकल है ला इतीरे कौन हुए ना आमारे को फैक्टर्स माना को बहुत बड़ा भूमिका रही था है जै मीची कि एने डी प्लस इस रेडियूस टू अधी एच आच्छा इटी मों रिडियूस टूर्ड घौशी ताइट मींस जेते बले एने डी प्लस जो यह एलेक्टरॉन को इसी ली अट्राइक्ट बड़े पारिवा अड़ एक्यादुर्ण गोनले कहें को फैक्टरण डुकर्द कोरिवा ना इलेक्टर ट्रांस्पोर्ट जेण। आट यह एलेक्टरोन ट्रांसपोर्ट चे ना तम्हें दिखू जहां आमाराकाूं हुए ATP Рोब production हुए जहादवर कोण ही पारिवा नदा рек्डान में को we कुछ इलेक्ट्रोन तोतर प्रो यह और हो वारप ञील से 1 एक आड्वर्शं जैनरे एक अमेंगा टेटली विडियों लाँनी बाहुत भौए पूची पारिव नें स्य ट्रीकसर सथ साइकलले जदी कहाई भा कुछी भी NAD+, FAD हेला इमाने कहां करां थी रिडूस हे जांती NADH को and FADH2 को then ताप परीकॉंड हुए नासे माने इलेक्ट्रोन को capture करी कहना थी and donate कर दिया थी एलेक्ट्रोन ट्रांसपोर्ट चेन को as I told you previously okay so now एपी बुचिपा एनाबोलिक पाथ्वेस आमें बुचिएले को फेक्टर मानना करां metabolism रोल करना but code दिखीले catabolic pathway ना एपी अनाबोलिक पाथ्वे किछडा बुचिपा fatty acid synthesis तो में एक्सम्बल पाइं धरी नियो NADPH रोहिला प्रोफाइड करे reducing power required for biosynthesis of fatty acid fatty acid नियाती दरकार आमा बॉड़ी रहे जो रोहिला macromolecules दरकार नियाती इस वो जो रोहिला ना इस वो अनाबोलिक पाथ्वे द्वारा ही पारे अनाबोलिक पाथ्वे इस ओल अल अबाउट की कोटिया सब्लम वान रों कंप्लिक्स वान रों त्यारी हो बाकू अमें अनाबोलिक पाथ्वे रों यह की चीटा एक्जाम्बल्स जो थी fatty acid synthesis हुए, nucleotide synthesis हुए and oxidative phosphorylation हुए and यह oxidative phosphorylation ना जित्त में एक्जाम्पल ना बना NAD and FADH2 तो तोने टी इलेक्ट्रों तो तो इलेक्ट्रों ट्रांसपर्ट चेन obviously oxidative phosphorylation जेत्त में देख्यों mitochondrial ना इंघ्रमेंब्र ने जेत्त वड़ा मैं पोड़ेवा तो सिट्रिकोन हुए तो नहीं जेत्त वड़ा इलेक्ट्रों पोड़िवे ना proton gradient concentration बोड़िवो and तो proton gradient concentration बोड़िवो तो कॉड़ हुए, ATP आउट भ़ब लुए नंबर फाइब पांच नंबर गुरूप पकरें एटीप एनर्जी रिलीज़ वो जस्ट लाइक इन फॉर्म ओफ एटीप सेड़ा में डिटेल ले बुचिवा तम्हें नोट को टिक्क्या बहुत पोडिन हो देना में बुचिवा रिजेनेरेशन अफ रिडूसिंग एकुवा ना देखा इनलेक्ट्रोन ट्रांसवर्ट चेन रेकोण वोगे कोटे एक्सांबल पाइंको हुचि ना अमर जू रोहले डेडूसिंग एक्षिवालन नदेच के बाइच के बाइच तू देयार ओक्सिदाइज वैक्टो एननेडी प्लस और फेडी जो एनेडी प्लस थिला अव एफटी थिला श्मनेडी पूनी एमनेडी प्लस आव एफटी थिला अव एजान्ती को मने ना एडी एज आफ्टर डोनेटिंग दा एलेक्ट्रोन डा ट्रांसवर्ट चेन ज़ित्तेवड़ से एलेक्ट्रोन देई देउं थे अंत्या आ अपनवक है जान्दी थिलां दिन बोजिवा पेंटोज फॉस्पेड पाथ्वे जो पैंटेज फॉस्पेड पाथ्वे देखी लाँ कि मैलत असाइरड सच्पेल देख तैलोग याँ पर मुझे वूज वो डीटेऻ वीडियो देयाने ची ना तम्हें याको देख लाँ पोरे तममारा सच्पल सिस्टमों कोणों सी भी डाउट रही वा नी ठीक हो ची तमको description box ए लिंक मली भो तमें टिकके जिस चेक करनी हो mallet aspirate subtle and glycerol phosphate subtle and यह भी तीरित में टीटेल यह बुची पारी वो but let me just give you a little bit idea about that this pathway generate NADPH which is essential for reductive biosynthesis and protection against the oxidative stress जो pentose phosphat पाथवे रही ला but mallet aspirate subtle नां बहुद बोड़े आपाट होटे ठीक होची यह जो subtle रही ला जे की transfer of reducing equivalent को आलाओ को रहां थी but को ठीकी across the mitochondrial membrane mitochondrial membrane भी तरे mallet aspirate subtle help करे glycerol phosphate subtle help करे lacking the cytoplasm and mitochondrial redoxidate बतलग की cytoplasm रे आमरा glycolysis हुए ठीक होची and आमर जो electron transfer चेंचे टा mitochondria भीतर हुए यांका भीतर हुए यांका भीतर हुए जो transfer हुए electrons जाईटा possible करा है mallet aspirate subtle and glyceride subtle glycerous phosphide subtle ठीक होची आपके सो एब टीक के जास बुझी बाहा कि ठीक होटे देखा मूं मेंशन कोरी ची अगोटे active side in a substrate अगोटे देखा जास तमाको picture टा ठीक हो पूरगो पोले ची बुझी है पाएं आलोस्टेरिक regulation तो regulation and coordination के मित्य हुए थाए regulation and coordination बहुत simple हुए रही थाए जो enzymes माने रहे ले यह concurrently modulate कुरां थी co-factors माने को जीकि अलोस्टेरिक साइटो प्रेवायन कोरे जादरा metabolism flux को को है परे नार influence है परे नार्मारित में जदी दिख्या गोची बहुँए चोट्टो पिक्चर टेहां ची जोटा तमाको बेटर आएडिया दी पारी बहुँए गोटे जदी आम्या अलोस्टेरिक एंचाइम कंजिडर कोट्चे एटा enzyme रो आक्टिव साइट एटा अलोस्टेरिक बहुए रेकुले ना कोट्वेक्टर सिता बैंड होबाद अलस्टोडिक साइड जातरा मेटाबलिक फ्लक्स काना अभा इंफ्लेंसेजी एगोची दिन फिद भाइक अनिवीशन रामी कौंजिगा इबाद अधा अधुए अधा अधूए न पात्वे रेगुए निवीच्ट पारी अधूे लीचे कोफया में अध्यू अधि पहर थाए रामी किया अधू विए रुँटवीर रेजिजी अधा इंवाज हो यूटीवज रहा कोची तो है अधू अधे अध्यू गुवेटर ररेक्पले स्की देंस अधाू परिफ यू रिचुटी पोध शीम्ग Certis樣तरा only न उल्ट कि लीटो प्लाइजिस वे जुडा के Mitochondria भीत रही पर होनी राइट सो कोहें बाक उगले इजो साइटो प्लाजम देखिला इसाइटो प्लाजम र्वेग ने मित्रों अद मेंटो कोण्रा भीत रही हुए तो मिंब्रेन बाउन और अर्गनेल्स को आमें कंपांड मे करें एंड टिके बहुत अडिशनल टॉपिक लेंड करीबा विच इज अल अबाउट जो कोफेक्टर्स और रिडूसिंग इकुवलेंट्स वहले और क्लिनिकल लेंड बायो टेक्न लोजिकल एंप्लिकेशन्स कोना से भी सिर टिके बहुत लेंड करीबा तो देखो ज़ित में कोई भागुचिबों डेफिशन्स इन को फैक्टर्स और इंबालेंस इंड रेडोक्स स्थाट् केन बिलेट तो अमेड़ लेक्ट्रों जयांगी पहुंच इवा निटा ठीक जागा परे जदिएलेक्ट्रों जैंग नों पहुंचिबो तो मरें एनर्जी किम्टी को एक्झबोल षिक में मिलेग को अचीस में कि उनुछेंग ट्रफिछान या घंध कम श्यन फिरम टौट उन ट्रफिक ससומצ लिखिवज वह टू लुसर्मा क pen वैट्रफ्रेम में गॉपी प्रशंच इजीर्ग कोई चैसे क्था संवा हुटकार्यों की दॉपकोट भूटा रिज अधिक का रिए आ पहान पॉट्टो पर डाय से भी ट्रिट में पाई ट्रिट्मेंट को रहा हुट अपा हैं और इन जो इसके कई पो अधिनों को अधिनों को विद आई विए और मोरो, co-factors and reducing equivalence. So, in this class, this is all about today. And I hope, that I am reducing equivalence and co-factors. But still, if you have any doubt, then you can consume with me in the comment box. And thank you for watching this video. Thank you.